हेलो गाइस, आज की वीडियो लेकर आए हैं आपके लिए baclofen tablet पे इसका फुल रिव्यू किया जाएगा। ये tablet बहुत ज़्यादा बीमारी में यूज़ की जाती है, उसका सबसे मेन यूज़ हो जाता है, लोग बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं और वो ये एक कारण है, वो है हिचकी। जब हमें हिचकी आना शुरू होती है, लोग समझते हैं कि याद कर रहा है या कोई मतलब बहुत ज़्यादा पुरानी यादें हैं, उस तरीके से लोग सोचते हैं कि हमें उसमें हिचकी आती है, तो ऐसा कुछ नहीं होता है। हिचकी जो आती है आपके पेट में जो लीवर होता है, उस लीवर में किसी तरह का भी कोई इन्फेक्शन हो जाना या किसी तरह का भी पेट में खुश्की हो जाना और लीवर में खुश्की हो जाना, तो उस खुश्की की वजह से हिचकी आना शुरू होती है। तो उसको ठीक करने के लिए हम baclofen tablet का यूज़ करवाते हैं। तो इसी के बारे में आपको देंगे जानकारी, संपूर्ण जानकारी आपको मिलेगी, तो वीडियो को बने रहिए और भी इसके क्या क्या फ़ायदे हैं सब बताएंगे इस वीडियो में। चलिए गाइस हम वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि गाइस आप देख सकते हैं मेरे हाथ में जो स्ट्रिप दिया गया है, इसको मैन्युफैक्चर करती है लीफोर्ट हेल्थ केयर। और भी बहुत सारे ब्रांड मार्केट नेम से आते हैं, आप मेडिकल स्टोर से ले सकते हैं, लेकिन उसका जो कंटेंट है, जो उसका ये साल्ट है, baclofen डाला गया है इसके अंदर, ten M G single salt से बनाया गया है। इसकी एम आर पी की बात करता हूँ मैं, इसकी जो एम आर पी है ज़्यादा महंगी नहीं है, आपको एक सौ पच्चीस रुपये में दस tablet का स्ट्रिप मिल जाएगा। और बहुत स्मॉल सी tablet होती है, मैं आपको खोल के दिखा रहा हूँ ये कितनी ज़्यादा स्मॉल tablet होती है, आप ये देख सकते हैं। बहुत आसानी से आपको मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगी, हर मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगी। tablet ऐसी है कि आप किसी भी मेडिकल स्टोर पे अवेलेबल मिल जाएगी, ले सकते हैं। ये देख सकते हैं आप, इस तरीके की ये पैकिंग में आती है गाइस, काफ़ी अच्छा इसका रिजल्ट है। अब बात पहले तो मैं एक बात बता दूं आपको कि ये tablet ऐसी है कि आप बिना डॉक्टर की सलाह से इस tablet का यूज़ ना करें, या अगर यूज़ कर रहे हैं तो पहले आप डॉक्टर की सलाह लें, उसके बाद ही इस tablet का यूज़ करें। बिना डॉक्टर की सलाह से इस tablet का यूज़ ना करें। तो अब हम बता देते हैं इस tablet के फ़ायदे, कौन सी बीमारी में इसका यूज़ किया जाता है। जिन लोगों को मसल्स में इंजरी हो जाती है, कोई मसल्स में ऐंठन अकड़न होती है और उसके वजह से दर्द होता है, सुबह में उठते हैं तो कमर में पीछे पीछे जो बैक पेन होता है वो पेन दर्द होता है, और वो सुबह सुबह उठते हैं तभी दर्द होता है, उसके बाद दर्द नहीं होता है, दर्द ख़त्म हो जाता है, तो उन्हीं कंडीशन में इस tablet का यूज़ किया जाता है। और जिन लोगों के लिए लंबे समय से कोई मतलब काम कर रहे हैं, किसी तरह का भी वो काम कर रहे हैं, उस काम करने के टाइम उनको दर्द होता है, तो उसको ठीक करने के लिए इसका tablet का यूज़ किया जाता है। और मेनली यूज़ है इस tablet का, तो वो है सबसे ज़्यादा यूज़ हिचकी में, हिचकी को रोकने के लिए इस tablet का यूज़ किया जाता है। आगे इस वीडियो में डोज बताऊँगा किस तरीके से इसकी डोज है। और भी गाइज़ अगर आपके मसल्स किसी तरीके का, पूरी बॉडी में किसी तरह का मसल्स पेन है, या आपके कोई एक्सीडेंट वगैरह हो गया उसकी वजह से मसल्स में बहुत ज़्यादा इंजरी हो जाती है और इंजरी होने के कारण बहुत ज़्यादा पेन होता है, तो उसको ठीक करने के लिए हम इस tablet का यूज़ करवाते हैं। काफ़ी अच्छा इसका रिजल्ट देखा गया है, आप भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपको कोई ऐसी प्रॉब्लम है तो। अब जान लेते हैं हम इस tablet की डोज, इस tablet की डोज क्या है। इस tablet की डोज है गाइस, दिन में दो से तीन बार ले सकते हैं इस tablet को। हिचकी की डोज बता रहा हूँ ये। और आप अन्य बीमारी में जो मैंने बताई है उसमें लेना चाहें तो उसमें आप सुबह शाम इस tablet का यूज़ कर सकते हैं। हिचकी में आप दो से तीन दिन ही यूज़ करेंगे। पहली बात तो यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, एक से दो दिन के अंदर आपको ठीक होते चले जाएंगे। एक से दो tablet खाएंगे, आराम मिलता चला जाएगा। और आपकी ये नॉर्मल डोज है, एडल्ट की डोज है गाइस ये। और बच्चों में इस tablet का सेवन नहीं कराना है। बच्चों में अगर इस tablet का सेवन कराएँ आप तो सबसे पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें और उसके बाद इस tablet का सेवन कराएं। और मैं बता दूं गाइज़, इस tablet को साइड इफ़ेक्ट की बात करते हैं हम, कुछ साइड इफ़ेक्ट भी देखने को मिलते हैं। इस tablet को लेने से आपके पेट में दर्द हो सकता है, थोड़ी गैस वगैरह बन सकती है और सिर में भारीपन हो सकता है और थोड़े चक्कर से आ सकते हैं। ऐसे कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं। ऐसे कुछ साइड इफ़ेक्ट देखने को मिले तो इस tablet का आप यूज़ ना करें गाइस, काफ़ी अच्छा इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। अब हम जान लेते हैं इस tablet को कौन से लोगों में यूज़ नहीं करना चाहिए। जिन लोगों का हाई बीपी रहता है और जो ब्रेस्ट फीडिंग मदर होती हैं, जिन लोगों को होती हैं, उनके लिए इस tablet का यूज़ नहीं कराना है। अल्कोहल वाले पेशेंट का यूज़ नहीं कराना है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और इसी तरीके से आप जो हमने इस वीडियो में बताया फ्रेंड, तो आप Baclofen 10 mg tablet का यूज़ कर सकते हैं। अच्छी संपूर्ण जानकारी आपको मिल गई। ऐसे आप और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। जब तक के लिए take care and bye bye.